Hello YouTube friends, हमारे अगले वीडियो के दवारा हमने बताया था After 10 standards कौन से choices के साथ जा सकते हो Part 1 में हमने बताया था ITA courses के बारे में Part 2 के अंदर आपने देखा था diploma courses के बारे में अब हमारे जो वीडियो है उसमें हम बताएंगे After 12 standards आप कौन से stream के साथ जाना चाहते हो और कौन से choices आपके पास available है वो यहां हम दिखाएंगे काफी सारे student को वो पता नहीं होता है कि हमें कौन से पूर्सिस करने चाहिए और कौन से हमारे पास choices available है जो हम यह वीडियो के दर आपको दिखा रहे हैं हमारा जो first part है उसके अंदर हमने बताया है after 12 times के बारे में हमारा दूसरा part है उसमें हमने बताया है after 12 art string के बारे में हमारा जो इसरा part है उसके अंदर हमने बताया है After 12 Commerce आपके पास कौन सी चॉइस इस अवेलेबल है उसके बारे में हमारा जो Part 4 है उसके अंदर हमने बताया है Common Carrier-After 12-AnyStream के बारे में हमारा जो 6 वीडियो है उसमें हमने आपको बताया है Diploma Courses-After 12-AnyStream उसके बारे में हमने बताया है और हमारा जो आकरी वीडियो है उसके अंदर हमने बताया है कि योशन के बाद आप कुन से पोस्ट इस अवेलेबल है अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे हो तो मेरी चैनल को सब्स्ट्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक दें थैंक यू